नमस्कार, मैं हूं anju Pankaj. बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। दिल्ली के राजेंद्र नगर में जिस तरीके से चार दिन पहले तीन छात्रों की दर्दनाक मौत हो गई थी, जिस कोचिंग सेंटर में वो पढ़ रहे थे, जिसकी बेसमेंट में उनकी क्लासेस चल रही थी, जहां पर लाइब्रेरी थी, वहां पर अचानक से पानी भर गया था और दो छात्राओं और एक छात्र की दर्दनाक मौत हो गई थी। उसके बाद से ओल्ड राजेंद्र नगर में घमासान मचा हुआ है। छात्र अभी भी धरने पर बैठे हुए हैं, भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं, लेकिन आम आदमी पार्टी के एक भी सांसद, एक भी विधायक, एक भी मंत्री, एक भी पार्षद, किसी के पास फुर्सत नहीं है कि वो इन छात्रों के पास जाकर इनकी समस्याओं को सुने, इनकी मांगों को सुने, जो वो कह रहे हैं वो बातें सुने। इसकी फुर्सत किसी के पास नहीं है। लेकिन संजय सिंह जो राज्यसभा सांसद हैं आम आदमी पार्टी के, राज्यसभा में आम आदमी पार्टी के नेता भी हैं, उनका हाल देख लीजिए। संसद परिसर में वो मंगलवार को धरना दे रहे थे अपने चार पांच सांसदों के साथ, हाथ में तख्तियां ले रखी थी कि राजेंद्र नगर में जो घटना हुई है उसके लिए भाजपा जिम्मेदार है, उपराज्यपाल को बर्खास्त किया जाए, ये मांगे वो कर रहे थे, जबकि संसद भवन से करीब करीब पांच किलोमीटर की दूरी पर है राजेंद्र नगर। वो वहां जाकर छात्रों के साथ मिल बैठकर भी धरना दे सकते थे। अगर वो ये मानकर चलते हैं कि बीजेपी इसके लिए जिम्मेदार है, तो उनको चाहिए था कि वो छात्रों के बीच बैठ जाते, ये सारी तख्तियां वहां पर ले जाते और छात्रों के साथ मिलकर धरना देते। लेकिन हिम्मत नहीं है आम आदमी पार्टी के एक भी नेता के पास इस वक्त कि वो इन छात्रों के बीच जाएं। डर के मारे ये सब लोग रायता फैलाने में लगे हुए हैं, लेकिन किसी के पास इतनी फुर्सत नहीं है, इतनी हिम्मत नहीं है कि छात्रों के बीच जाकर दिखाएं। दुर्गेश पाठक जो कि राजेंद्र नगर के विधायक हैं, उनको देख लीजिए, वो भी अभी तक छात्रों के बीच नहीं गए हैं, जबकि उनकी तो नैतिक जिम्मेदारी बनती है, उनके विधानसभा क्षेत्र में ये घटना हुई है, उनको तो सबसे पहले वहां पर पहुंचना चाहिए था, लेकिन वो भी अभी तक वहां नहीं गए हैं। और इस बीच इस मामले पर एक पीआईएल दिल्ली हाईकोर्ट में दायर की गई थी और इस पर आज सुनवाई हुई है और दिल्ली हाईकोर्ट ने इस मामले पर ऐसी फटकार लगाई है दिल्ली की केजरीवाल सरकार और एमसीडी को कि सबके सब दौड़े भागे फिर रहे हैं। क्या कुछ हुआ है दिल्ली हाईकोर्ट में वो आपको बताती हूं विस्तार से। हाईकोर्ट ने अधिकारियों को जमकर फटकार लगाई है और कहा कि आप बहुमंजिला इमारतों की अनुमति दे रहे हैं, लेकिन कोई उचित ड्रेनेज सिस्टम नहीं है, अजीबोगरीब जांच चल रही है, कार चलाने वाले राहगीर के खिलाफ पुलिस कार्रवाई कर रही है, लेकिन एमसीडी के अधिकारियों के खिलाफ कुछ नहीं हो रहा है।
और यहाँ पर जिस कार चलाने वाले राहगीर की बात हो रही है, वो आपको बता दूं कि बहुत सारे चैनल्स पर एक वीडियो दिखाया गया था कि जिस वक्त ये घटना हुई उससे कुछ देर पहले एक काले रंग की बड़ी सी गाड़ी उस सड़क से गुजरती है और पानी जो है वो अंदर चला जाता है बेसमेंट में, और उस पानी से जो कोचिंग सेंटर का गेट था वो भी टूट गया, ये कहा जा रहा है। और उस शख्स को इन लोगों ने, दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। अब आप बताइए कि जो एमसीडी के अधिकारी हैं, जो जिम्मेदार है ड्रेनेज सिस्टम के लिए, उनको नहीं पकड़ा गया, लेकिन एक गाड़ी चलाने वाले को पकड़ लिया गया कि उसकी गाड़ी की वजह से पानी जो है वो कोचिंग सेंटर के अंदर चला गया। अब सोचिए किस तरह की जांच पड़ताल चल रही है इस मामले में। और इसीलिए दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा अजीबो गरीब तरीके से जांच पड़ताल चल रही है। आगे कोर्ट ने क्या कहा? आगे दिल्ली हाई कोर्ट ने दिल्ली की केजरीवाल सरकार और एमसीडी को फटकार लगाते हुए पूछा कि आपके पास नाले और नालियों की साफ सफाई का कोई प्लान है भी या नहीं? आखिर ऐसी घटना क्यों हुई? दिल्ली सरकार के वकील ने घटना से पहले के हालात के बारे में बताया, साथ ही कहा कि निरीक्षण की फाइलें तुरंत अधिकारियों को भेज दी गई हैं। मतलब सिट्टी पिट्टी तो गुम हो गई दिल्ली सरकार के वकील की वहां पर कोर्ट की फटकार सुनने के बाद। उसके बाद ये सफाई दी गई कि तुरंत निरीक्षण करवाने के लिए फाइलें जो हैं वो अधिकारियों को सौंप दी गई हैं। दिल्ली हाई कोर्ट ने एमसीडी कमिश्नर को भी अब तलब किया है और अगली सुनवाई एक दिन बाद शुक्रवार को होनी है और ढाई बजे एमसीडी के कमिश्नर को निर्देश दिया गया है कि वो व्यक्तिगत तौर पर दिल्ली हाई कोर्ट के सामने पेश होंगे। दिल्ली हाई कोर्ट ने सरकार से कहा कि कल तक हलफनामा दें कि अब तक क्या कदम उठाए गए हैं। शिकंजा कस दिया है दिल्ली हाई कोर्ट ने दिल्ली की केजरीवाल सरकार के इर्द गिर्द हलफनामा मांगा है। एमसीडी के कमिश्नर को तो एक दिन बाद पेश होना है, लेकिन केजरीवाल सरकार से कहा गया है कि वो कोर्ट में हलफनामा दर्ज करवाएं कल तक, यानी कि गुरुवार तक, और बताएं कि इस हादसे के बाद क्या-क्या कदम उठाए गए हैं। एमसीडी के वकील ने कहा कि कुछ एमसीडी अधिकारियों के खिलाफ माइलॉर्ड कार्रवाई की गई है। कोर्ट ने कहा कि तुमने जूनियर अधिकारियों के खिलाफ एक्शन ले लिया, पर जिन बड़े अधिकारियों की निगरानी की जिम्मेदारी है उन पर क्या कार्रवाई की आपने? कोर्ट ने कहा कि बड़े अधिकारी अपने एसी चैम्बर छोड़कर बाहर जाने को तैयार ही नहीं है। अगर आपको लगता है कि बिल्डिंग बनाकर प्रकृति से लड़ लेंगे तो गलत है, ये नहीं हो सकता। एक दिन सूखे से परेशान होते हो और अगले दिन बाढ़ से। दिल्ली हाई कोर्ट ने एमसीडी के अधिकारियों पर तीखा प्रहार किया। अपने एसी के चैम्बर छोड़कर बाहर जाते ही नहीं है, देखते ही नहीं है कि किस तरह से कोचिंग सेंटर बनाए जा रहे हैं, कैसे उस बेसमेंट में क्लासेस लगाई जा रही हैं, लाइब्रेरीज चलाई जा रही हैं। जिन बेसमेंट में सामान रखने के लिए एनओसी लिया जाता है। ये काम कौन करेगा? एमसीडी के अधिकारी करेंगे। उन्हें जगह जगह जाकर छापे मारने चाहिए थे, देखना चाहिए था कि ओल्ड राजेंद्र नगर में कोचिंग सेंटर्स में क्या खेल चल रहा है, लेकिन वो एसी चैम्बर से बाहर नहीं निकलते और छोटे एक जूनियर इंजीनियर के खिलाफ कार्रवाई की गई है, उसे गिरफ्तार किया गया है, उस पर भी फटकार लगाई दिल्ली हाईकोर्ट ने। आगे दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा कि इस फ्रीबीज संस्कृति का भी आपको पता होगा, सवा तीन करोड़ की आबादी है, जबकि ये छह सात लाख की आबादी के लिए प्लांट शहर था। बिना बुनियादी ढांचा सुधारे कैसे इतनी आबादी यहाँ रह सकती है? ये जो फ्रीबीज संस्कृति की बात दिल्ली हाईकोर्ट कर रहा है, दरअसल केजरीवाल सरकार पर तंज है, जिन्होंने दिल्ली में लोगों को मुफ्त में बिजली, मुफ्त में पानी, महिलाओं को मुफ्त में बसों में यात्रा, बुजुर्गों के लिए मुफ्त में तीर्थ यात्रा, ये सारा ऐलान कर रखा है, ये सारी सुविधाएं दे रखी हैं सिर्फ वोट बैंक की राजनीति के लिए। इससे भी एक कदम आगे चलकर arvind kejriwal सरकार ने अपने इस साल के बजट में यह ऐलान भी किया था कि दिल्ली में 18 साल से ज्यादा की उम्र की सभी महिलाओं को उनके खाते में हर महीने एक हजार रुपया दिया जाएगा। वो बात अलग है कि अभी तक दिया नहीं गया है, क्योंकि arvind kejriwal जब सरेंडर कर रहे थे तिहाड़ जेल में दो जून को, तब जाते जाते उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी एक दिन पहले, उसमें कहा था कि मैं जब लौट कर आऊंगा तो दिल्ली की महिलाओं को हर महीने उनके खाते में एक एक हजार रुपया दिया जाएगा। तो अभी तक तो लौटे नहीं arvind kejriwal, तो वो फ्रीबी भी वो दिल्ली की महिलाओं को देने वाले हैं। किस लिए? ताकि महिलाओं का वोट आम आदमी पार्टी को मिले। तो दिल्ली हाई कोर्ट का दिल्ली की केजरीवाल सरकार पर यह तंज था कि आपने सारा पैसा जो इंफ्रास्ट्रक्चर पर लगाना चाहिए था, बुनियादी सुविधाएं देने पर लगाना चाहिए था, वो पैसा तो फ्रीबीज में बहा दिया, मुफ्त की रेवड़ियां बांटने में ही बहा दिया। तो आपके पास बुनियादी ढांचे के लिए पैसा कहां से आएगा? और आपको तो पता ही है कि दिल्ली सरकार ने बुनियादी ढांचे को लेकर किस तरह का रोना रोया था सुप्रीम कोर्ट में। आरआरटीएस प्रोजेक्ट के लिए सवा चार सौ करोड़ रुपए देने के पैसे नहीं थे arvind kejriwal सरकार के पास, जबकि 500 करोड़ का बजट था विज्ञापनों के लिए। तो इस पर भी दिल्ली हाई कोर्ट ने तंज कसा है। आगे कोर्ट ने कहा कि ये एक तरह की रणनीति है जहां किसी को जिम्मेदार नहीं बताया जाता है। जिम्मेदारी से तो सब बच रहे हैं। राजेंद्र नगर का विधायक वहां पर नहीं पहुंच रहा है, दुर्गेश पाठक कहां लापता है किसी को नहीं पता है। मंत्री हैं जो दिल्ली के, वो वहां नहीं जा रहे हैं। सौरभ भारद्वाज तो उल्टे उपराज्यपाल पर सवाल उठा रहे हैं। उनका कहना है कि अधिकारी तो उनकी सुनते नहीं है। फाइल जो थी ड्रेनेज सिस्टम को क्लीन करने की, वो उपराज्यपाल के पास पड़ी हुई है, तो उस फाइल को आगे बढ़ाया ही नहीं गया, इसलिए ड्रेनेज की सफाई नहीं हुई। यानी कि एक दूसरे पर आरोप लगाने में लगी हुई है आम आदमी पार्टी, जबकि दिल्ली में सरकार भी आम आदमी पार्टी की है और एमसीडी पर भी आम आदमी पार्टी का कब्जा है।
लेकिन ड्रेनेज की सफाई की जिम्मेदारी मोदी सरकार की है, उपराज्यपाल की है। ये साबित करने में लगी हुई है आम आदमी पार्टी। कोर्ट ने कहा कि हमें ये पता करना होगा कि कहां किसकी जिम्मेदारी है। अगर जांच अधिकारी ने ठीक से जांच नहीं की तो हम किसी केंद्रीय एजेंसी को जांच सौंप देंगे। यानी कि साफ-साफ कहा दिल्ली हाईकोर्ट ने कि अगर दिल्ली पुलिस इस मामले की जांच पड़ताल सही दिशा में आगे नहीं बढ़ाएगी, जो लोग इस घटना के लिए जिम्मेदार हैं उनको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, सिर्फ एक जूनियर को गिरफ्तार करके पल्ला झाड़ लिया जाएगा और वो जो काले रंग की गाड़ी चलाने वाला शख्स है उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, तो फिर कोर्ट इस पर बहुत जल्द बड़ा फैसला लेगा और इस मामले की जांच सीबीआई को भी सौंपी जा सकती है। ये दिल्ली हाईकोर्ट ने साफ कह दिया। आपको याद दिला दें कि याचिकाकर्ता जिसने कि ये पीआईएल दायर की थी, उसके वकील ने कोर्ट में कहा कि राजेंद्र नगर में जो कुछ हुआ वो दुर्भाग्यपूर्ण से भी ज्यादा है। उन्होंने कहा कि इस साल 26 जून को राव आईएएस के अवैध संचालन के बारे में प्रशासन को एक पत्र भेजा गया था, लेकिन उस पर भी कोई कदम नहीं उठाया गया। अगर समय पर कार्रवाई की गई होती तो उन तीन लोगों की जान बचाई जा सकती थी। रिहायशी इलाकों में बेसमेंट में कई लाइब्रेरियां चल रही हैं ओल्ड राजेंद्र नगर में, लेकिन पता नहीं एमसीडी खामोश क्यों है। अब खामोश इसलिए है कि जेबें भर दी जाती होंगी। एनओसी जब ये लोग जारी करते होंगे इन सबको, जहां-जहां बेसमेंट में लाइब्रेरीज चल रही हैं या क्लासेस लगाई जा रही हैं, तो अच्छी खासी मोटी रकम इनको मिल जाती होगी, वसूली हो जाती होगी, इसलिए एनओसी दे देती है एमसीडी और अपनी जिम्मेदारी से बच जाती है। इसीलिए एमसीडी खामोश है। समझना जरूरी है कि एमसीडी की खामोशी के पीछे सिर्फ और सिर्फ यही कारण है। कुकुर मुत्ते की तरह ओल्ड राजेंद्र नगर, मुखर्जी नगर, पटेल नगर में ये सारे कोचिंग सेंटर चल रहे हैं, अवैध तरीके से चल रहे हैं। वहां पर जो बच्चे पढ़ाई करने के लिए दूर दराज के इलाकों से आते हैं, किस तरह के हालात में रह रहे हैं, डॉर्मेट्रीज बनाई गई हैं उनके लिए। मतलब आप सोच सकते हैं कि मोटा-मोटा पैसा उनसे वहां के लोग वसूल रहे हैं एक-एक कमरे के लिए, लेकिन सुविधाओं के नाम पर उनको कुछ नहीं दिया जा रहा है। और अब धीरे-धीरे करके इसका पर्दाफाश हो रहा है। आगे याचिकाकर्ता ने अपनी इस याचिका में कहा था कि एक उच्च स्तरीय जांच की जरूरत है कि आखिर किस चीज ने अधिकारियों को कार्रवाई करने से रोका। एमसीडी के अधिकारियों ने कार्रवाई क्यों नहीं की? क्या उनके किसी आका ने उनसे कहा था कि वो ओल्ड राजेंद्र नगर की तरफ झांके ही ना, वहां देखने की कोशिश ही ना करें कि वहां पर चल क्या रहा है? और यहां बार-बार आपको याद दिला रही हूं कि दुर्गेश पाठक यहां के विधायक हैं, उनसे पहले यहां पर राघव चड्ढा विधायक थे और दुर्गेश पाठक तो वो विधायक हैं जो खुद यूपीएससी की तैयारी करने के लिए सालों पहले राजेंद्र नगर में आए थे और बाद में वो राजनेता बन गए। और जहां पर ये घटना हुई है वहां से कुछ कदम की दूरी पर उनका घर है, लेकिन उनको अभी तक फुर्सत नहीं मिली कि वो घटनास्थल पर जाएं।
तो ऐसे में एमसीडी के अधिकारी किसके इशारे पर काम कर रहे थे? किस मंत्री ने उनको कहा कि वहां ना जाए? किस मंत्री के कहने पर एनओसी जारी किया जा रहा था ऐसी कोचिंग सेंटर्स को जो बेसमेंट में अपनी क्लासेस लगा रहे थे और लाइब्रेरीज चला रहे थे? याचिकाकर्ता ने कोर्ट में यह भी कहा कि अभी हाल ही में पटेल नगर में एक यूपीएससी की तैयारी करने वाले छात्र की करंट लगने से मौत हो गई थी। इसके खिलाफ भी उन्होंने एक याचिका दायर की थी, लेकिन इसके बावजूद अभी तक उस याचिका पर एमसीडी या दिल्ली सरकार की तरफ से कोई जवाब नहीं आया है। दिल्ली के पटेल नगर, करोल बाग, राजेंद्र नगर में बहुत सी बहुमंजिला इमारतें हैं। एक एक इमारत में करीब 50-60 छात्र रह रहे हैं। यहाँ तक कि बेसमेंट में भी छात्रों के पीजी चल रहे हैं। प्रत्येक क्षेत्र में अवैध निर्माण को रोकने के लिए एमसीडी की तरफ से व्यक्ति नियुक्त किए गए हैं, लेकिन वो काम नहीं कर रहे हैं। और किसके इशारे पर वो काम नहीं कर रहे हैं, ये समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये एक नेक्सस है। नीचे से लेकर ऊपर तक के अधिकारी इसमें मिले हुए हैं, इसमें राजनेता मिले हुए हैं, सबको पैसा जा रहा है, सब वसूली कर रहे हैं, इसलिए इस तरफ कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। वहीं दिल्ली सरकार के वकील ने कहा कि इमारतों की प्रकृति के कारण कोचिंग सेंटर के लिए अनुमतियां दी गई थी। भंडारण के लिए बेसमेंट का उपयोग किया जा सकता है और निरीक्षण के बाद अग्निशमन सेवा की मंजूरी लेनी होगी। उन्होंने कहा कि अधिकारी निरीक्षण कर रहे हैं, करीब 75 संस्थानों को नोटिस जारी किए गए हैं। तो भाई सवाल तो यही है कि ये नोटिस अब जारी क्यों किए गए? क्या हादसे का इंतजार किया जाता है कि हादसा हो जाएगा उसके बाद कार्रवाई होगी? ये किसकी लापरवाही है कि अभी तक वहां पर 75 ऐसे संस्थान चल रहे थे, ऐसी इमारतें हैं जहां पर बेसमेंट में लाइब्रेरीज चलाई जा रही थी, जहां पर बेसमेंट में क्लासेस चलाई जा रही थी, और अब खुद एमसीडी के वकील कह रहे हैं कि 75 ऐसी इमारतों को नोटिस जारी किया गया है। तो उस अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए जिसने एनओसी दिया था इन इमारतों को, जिनको परमिशन दी गई थी कि वो अपनी बेसमेंट में क्लासेस चला सकते हैं, लाइब्रेरीज चला सकते हैं, पीजी चला सकते हैं। तो कार्रवाई अब क्यों हो रही है, सवाल तो ये है। आगे दिल्ली सरकार ने कहा कि 35 ऐसे संस्थान बंद कर दिए गए हैं और 25 को सील कर दिया गया। बहुत अच्छा काम किया है। 3 होनहार छात्रों की मौत के बाद दिल्ली सरकार की नींद टूटी है, एमसीडी की नींद टूटी है, और अब वो खुद कबूल कर रहे हैं दिल्ली हाई कोर्ट में कि 75 संस्थान अवैध तरीके से क्लासेस चला रहे थे बेसमेंट में, 35 को बंद कर दिया गया है और 25 को सील कर दिया गया है। फिलहाल हम किसी बात को उचित नहीं ठहरा रहे हैं, लेकिन जो हालात हैं उसके हिसाब से कार्रवाई हो रही है। दिल्ली हाई कोर्ट ने फटकार लगाते हुए कहा कि कोचिंग सेंटर के खिलाफ कदम उठाया गया, एमसीडी के अधिकारियों के खिलाफ क्या कदम उठाया गया?
क्योंकि सवाल तो यही है कि जिन अधिकारियों की नाक के नीचे ये सारा का सारा कोचिंग सेंटर का धंधा चल रहा था, उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हुई? सिर्फ एक जूनियर अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई हुई है, बाकी सब के सब बच निकले हैं। तो यही सवाल दिल्ली हाईकोर्ट ने पूछा कि बाकी अधिकारियों के खिलाफ क्या कार्रवाई की गई है। याचिकाकर्ता ने कहा कि ये पूरी तरह से एक आपराधिक लापरवाही का मामला है। और गौर करने वाली बात यह है कि एक तरफ आज केजरीवाल सरकार को दिल्ली हाईकोर्ट में फटकार पड़ रही थी और दूसरी तरफ आज मीडिया के सामने आकर आतिशी मार्लेना कह रही थी कि वो बहुत जल्द ऐसा कानून लेकर आ रहे हैं ताकि इन सब इलाकों में, राजेंद्र नगर में, पटेल नगर में, मुखर्जी नगर में जो कोचिंग सेंटर चल रहे हैं वो सुचारू ढंग से चले, उनके लिए बाकायदा नियम कायदे तय किए जाएंगे। तो फिर सवाल तो यही है कि पहले क्यों नहीं बनाए गए नियम कायदे, किसके इशारे पर इतने बड़े पैमाने पर ये लापरवाहियां हो रही थी? और ये जो अब कोचिंग सेंटर को लेकर नियम कायदे बनाने की बात आतिशी मार्लेना कर रही हैं, ये दरअसल ये दिखाने की कोशिश हो रही है दिल्ली हाईकोर्ट को कि देखिए हमने कार्रवाई करना शुरू कर दिया है और हलफनामे में भी इसका जिक्र किया जाएगा। लेकिन देखते हैं कल दिल्ली हाईकोर्ट में जो हलफनामा केजरीवाल सरकार की तरफ से रखा जाएगा उससे दिल्ली हाईकोर्ट के जज संतुष्ट होते हैं या नहीं, क्योंकि कोर्ट ने साफ कह दिया है कि अगर इस मामले में तहकीकात दिल्ली पुलिस ने ठीक ढंग से नहीं की तो वो किसी भी केंद्रीय जांच एजेंसी को यानी कि सीबीआई को ये मामला सौंप सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे चैनल को अपना पूरा समर्थन दें। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, भारत माता की जय हो, वंदे मातरम और जय श्री राम।